आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कि गवर्नमेंट आईटीआई में अगर आप एडमिशन लेना चाह रहे हैं तो direct admission kaise le सकते हैं और direct admission का क्या मतलब है। और आप सभी छात्रों को बताना चाह रहा हूं कि गवर्नमेंट आईटीआई में एडमिशन लेने का ये लास्ट मौका है। आज इस वीडियो के माध्यम से मैं पूरी चीज़ें ये चर्चा करूंगा। वीडियो स्टार्ट करने से स-, पहले सभी छात्रों से निवेदन है कि यदि आपका अभी तक गवर्नमेंट आईटीआई में एडमिशन नहीं हुआ है आप लोग करा लीजिए, और साथ में जिनका एडमिशन हो गया है उन छात्रों के लिए सिलेबस चेंज जो हुआ है उसका वीडियो मैं बना रहा हूँ। उसके बाद आपके सिलेबस में आपके जो है कौन-कौन से विषय पढ़ाए जाएंगे ट्रेड वाइज, और साथ में कौन-कौन सी बुक्स वगैरह आप लोगों को परचेज करना है उस सब के बारे में मैं आपको बताता रहूँगा। तो आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल पे ऑल पे प्रेस कर लें ताकि आपको सारी जानकारी मिलती रहे। वीडियो स्टार्ट करते हैं। अ, बात करते हैं सबसे पहले कि गवर्नमेंट आईटीआई में direct admission आप लोग जो है वो कैसे ले सकते हैं। तो आज क्योंकि 4th merit list लग गई है, आप लोगों को कल मैंने वीडियो के माध्यम से बताया कि 4th list जो है वो लग गई है। तो अब 4th list में जिन छात्रों जितनी ट्रेड में सीट थी कि मान लीजिए किसी, अ, ट्रेड में अच्छी ट्रेड तो भर जाएंगी, जो जैसे वेल्डर में मान लो कि, अ, मान लो कि वेल्डर में 25 सीट खाली थी और वहाँ अभी जो है वो 20 बच्चों का नाम ही आया है, तो ऐसे में 5 सीट अभी भी वहाँ पर जो है वो खाली रह जाएंगी। उन 5 सीट पे जो है आप लोग direct admission ले सकते हैं। तो उन पे direct admission आप लोग ले सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना होगा, सीधे कॉलेज में जाना होगा, वहाँ जाके आप लोग जो है बात कर सकते हैं। तो पर आप direct admission का मतलब ये नहीं है आपका फॉर्म भरा होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि आपका फॉर्म नहीं भरा होना चाहिए, आपका फॉर्म भरा होना चाहिए और जो है उसमें वेल्डर ट्रेड, अ, होगी तब आपको मिल जाएगा, नहीं भी होगी तब भी आपको जो है मिल जाएगा। कॉलेज में आप लोग जो है वो बात कर सकते हैं। अब, अ, बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जैसे 20, मान लो कि 20 बच्चों का नाम जो है वो वेल्डर में आया है, उनमें से जो है 15 बच्चे जो हैं वो एडमिशन ले रहे हैं, 5 बच्चे अभी भी ऐसे हैं जो कि उस ट्रेड में एडमिशन नहीं लेना चाह रहे हैं, तो वो 5 सीट जो है खाली रह जाएंगी, उस पे जो है दूसरे बच्चे direct admission ले सकते हैं। ऐसी और भी ट्रेड हैं जैसे कि मान लो कि, अ, कोई और ट्रेड है जैसे कि, अ, टर्नर फिटर, तो वैसे जिसका नाम आता है वो नहीं छोड़ता है। और भी ट्रेड हैं जो भी खाली ट्रेड हैं, जैसे गर्ल्स की जि-, अ, गर्ल्स वाली ट्रेड हैं वो तो खाली रहती हैं, गर्ल्स तो जाके डायरेक्ट कांटेक्ट कर लें आईटीआई में तो उनको तो, अ, direct admission मिल ही जाएगा। बाकी बॉयज़ की ट्रेड हैं, बहुत सारी ट्रेड हैं जैसे कि आईसीटी एसएम हो गया और मैकेनिक 2 एंड 3 व्हीलर हो गया, डीएमसी हो गया, ऐसी ट्रेड जो हैं इनमें सीट अगर खाली रह जाती हैं और अगर किसी का नाम भी उसमें आया है और वो नहीं आता है आज, क्योंकि आज जो है 30 तारीख है, आज ही एडमिशन लेने की लास्ट डेट है, तो अगर वो वहाँ पर नहीं आता है तो, अ, दूसरे लोग जो है उस पर एडमिशन ले सकते हैं। बशर्ते आप लोगों को कॉलेज में जाएं, वहाँ पर बात कर लें और direct admission जो है अपना ले सकते हैं। आप लोगों का फॉर्म जो है वो भरा होना चाहिए।
तो जो खाली सीट, क्योंकि 4th merit list के बाद भी जो खाली सीट बच गई हैं, जिन पे बच्चों का नाम नहीं आया है, उन पे जो है आप लोग डायरेक्ट बात करके एडमिशन ले सकते हैं। आशा करते हैं आप लोग जितने छात्र बचे हैं, अगर गवर्नमेंट आईटीआई में एडमिशन लेना चाहते हैं तो जाएं कॉलेज में, और जो खाली सीट अभी भी बची हैं 4th merit list में देख लें वहाँ पर, और वहाँ पर जितनी सीट खाली थी उतने अगर नाम नहीं आए हैं तो बाकी सीट अभी वहाँ पर खाली हैं, बात कर लें, उन पे जो है अपना एडमिशन जो है वो डायरेक्ट ले सकते हैं। आशा करते हैं कि आप लोग जो है ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में एडमिशन लेंगे और सारी सीटें जो है गवर्नमेंट आईटीआई की फुल कर देंगे। और ये वीडियो अच्छा लगा हो, वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।